हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आशीष और आप देख रहे हो bhujeltech। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं फेसबुक पर स्टार मोनेटाइजेशन का सेटअप कैसे करते हैं। अगर आप लोगों को फेसबुक पर स्टार मोनेटाइजेशन का सेटअप मिल गया है तो ये सेटअप किस तरह से करते हैं, तो आज के इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सीखने जा रहे हैं कि फेसबुक पर स्टार मोनेटाइजेशन सेटअप किस तरह से करते हैं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। Let's start.
सबसे पहले मैं आप लोगों को मेरा फेसबुक प्रोफाइल दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मेरा फेसबुक प्रोफाइल है। अब हम व्यू टूल्स पर क्लिक करेंगे। व्यू टूल्स पर क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पर मोनिटाइजेशन का एक ऑप्शन है, यहाँ पर अब हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर स्टार सेटअप करने का ऑप्शन मिल गया है। अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे सेटअप पर। उसके बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर लीगल फर्स्ट नेम आता है, आपका ओरिजिनल नेम लिखना होगा दोस्तों। जैसे कि आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड में जो ओरिजिनल नेम है वही आप लोग यहाँ पर लिख लेना होगा। और लास्ट नेम में भी आप लोग अपना टाइटल लिख लेना होगा। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ लिख लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट कर लेना होगा। मैं इंडिया में रहता हूँ तो मैं अभी इंडिया ही सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट कर लेना होगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर फिर से आता है कंट्री, कंट्री आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद बिजनेस टाइप में आप लोग इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आता है फिर से अपना नाम, टाइटल, डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद यहाँ पर आप लोग लिख लेना होगा प्राइमरी एड्रेस, आप लोग किस जगह में रहते हो वहाँ का एड्रेस आप लोग लिख लेना होगा। उसके बाद आप लोग सिटी का नाम लिख लेना होगा, आप किस शहर में रहते हो। उसके बाद आप लोग स्टेट पर लिख लेना होगा कि आप लोग किस राज्य में रहते हो, उस राज्य को आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आप लोग जिप पोस्टल कोड अपने एरिया का आप लोग पिन नंबर यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर लिख लेना। उसके बाद यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर लिख लेना होगा। ईमेल एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर आप लोग लिख लेना होगा। पैन कार्ड का नंबर डालने के बाद नीचे यहाँ पर चेक मार्क कर देना। उसके बाद आप लोग नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को दो ऑप्शन मिलता है, manually link bank account, link your PayPal account. अगर आप लोग अपना बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आप लोग ऊपर का सेलेक्ट करना। अगर आप लोग नीचे पेपल पर करना चाहते हो तो नीचे सेलेक्ट करके लिंक पे आउट पर क्लिक कर देना।
उसके बाद आप लोग यहाँ पर बैंक कंट्री आता है तो आप लोग इंडिया सेलेक्ट कर देना। उसके बाद बैंक होल्डर नेम, आपका बैंक में किसका नाम है वो नाम आप लोग यहाँ पर लिख लेना। नाम लिखने के बाद आप लोग स्विफ्ट कोड, अपना बैंक का स्विफ्ट कोड आप लोग यहाँ पर लिख लेना। अगर आप लोगों को अपना बैंक का स्विफ्ट कोड मालूम नहीं है तो आप लोग बैंक में जाकर भी पूछ सकते हो, या तो आप लोग गूगल पर भी सर्च करके अपना बैंक का स्विफ्ट कोड पता कर सकते हो। और यहाँ पर आप लोग अपना बैंक का स्विफ्ट कोड डाल लेना। स्विफ्ट कोड डालने के बाद यहाँ पर नीचे बैंक अकाउंट नंबर, आप लोग अपना बैंक का अकाउंट नंबर यहाँ पर लिख लेना होगा। उसके बाद आप लोग लिंक पे आउट मेथड पर क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद आप लोग ऐड टैक्स इन्फो पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाता है अपने फेसबुक अकाउंट पर लॉगिन करने को, लॉगिन कर लेना। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलता है you can now use star. अब आप लोग स्टार का यूज़ कर सकते हो, अपने वीडियो में स्टार पा सकते हो। इतना ही नहीं, और काम बाकी है, ऐड पे आउट पर क्लिक करना। उसके बाद जो अभी आपने बैंक अकाउंट दिए थे उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। लिंक पे आउट मेथड पर फिर से क्लिक कर लेना। उसके बाद आप लोग यहाँ पर सेकेंड का ऑप्शन है नो, इस पर नो कर देना। नो कर देने के बाद फिर से आप लोग नो पर क्लिक कर देना। ये बाकी का ऊपर का आप लोग पढ़ सकते हो, पढ़कर आप लोग डिसीजन करके करना। उसके बाद नेक्स्ट कर लेना। उसके बाद आप लोग यहाँ पर कंट्री ऑफ सिटीजनशिप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट वन, मैं अभी यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद नीचे I have a non US TIN, इस पर आप लोग चेक मार्क कर देना। उसके बाद आप लोग नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट कर देने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपने जो जो यहाँ पर भरा है एड्रेस, कंट्री यहाँ पर आ जाता है, पिन कोड वगैरह। तो उसके बाद फिर से आप लोग नेक्स्ट कर देना। उसके बाद फिर से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट कर देने के बाद यहाँ पर नीचे देख सकते हैं location of where service are और will be physically perform, उसको आप लोग यहाँ पर थर्ड ऑप्शन है, इस पर आप लोग क्लिक करना। उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग चेक मार्क कर देना। चेक मार्क कर देने के बाद नीचे यहाँ पर सिग्नेचर आता है, तो आप लोग अपना फुल नेम यहाँ पर लिख लेना होगा। नेम लिखने के बाद आप लोग नेक्स्ट कर देना।
नेक्स्ट कर देने के बाद देखिए आपका पूरा टैक्स इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ जाता है, ये फॉर्म आ जाता है। तो उसके बाद आप लोग सबमिट फॉर्म पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका पूरा complete your tax information is complete ये यहाँ पर आ जाता है। और ये फॉर्म को आप लोग सेव कर सकते हो। उसके बाद नीचे यहाँ चेक मार्क कर देना। इतना कर देने के बाद आपका ये स्टार मोनिटाइजेशन का सेटअप कंप्लीट हो चुका है सक्सेसफुली। अब हम यहाँ पर नोटिफिकेशन पर चेक करेंगे। देखिए नोटिफिकेशन भी आ चुका है, your account has been setup. अब हम प्रोफाइल पर जाकर भी चेक करेंगे ये कंप्लीट हुआ है या नहीं। व्यू टूल्स, मोनिटाइजेशन, स्टार, ये कंप्लीट हो चुका है। आप लोग भी इस तरह से कर सकते हो।